संसद भाउन में आज जिस तरह से दो युवक गुसेर उसके बाद उन्होंने जिस तरह से स्मोक क्रेकर्स का इस्तेमाल किया वो अपने आप में संसद की शुरक्षा में एक बड़ी से नमारी थी आज से कई साल पहले 2001 में भी आज ही के दिन संसद भाउन पर हमला हुआ था और उस लिहाज से भी अगर देखा जाए तो आज उसकी बरसी थी और आज ही के दिन एक बार फिर से संसद भाउन की शुरक्षा में एक बड़ी चूक हुई और इस चूक की जो पटकता है वो गुरुगराम के इसी मकान में लिखी गई थी डिल्ली पुलिस के सुत्रों के अगर माने तो गुरुगराम के साथ एक्स्टेंशन के इस मकान में जो विक्की नाम का जो एक व्यक्ति था वो यहां रहता था अपने परिवार के साथ और आरोप है कि इसी के घर पर वो सभी जो हमलावर है एक तरह से जिन लोगों ने प्रोटेस्ट किया अंदर और बाहर वो सभी लोग इसी मकान के अंदर रुके थे और यहीं से वो दिल्ली प गए थे तो आरोप यही है कि वो सब लोग यहां पर विक्की जो एक युवक है उसके घर पर रुके थे कई सालों से वो गुरूगराम के इसी मकान में रहता था और जब इन लोगों को दिल्ली पुलिस ने गरफतार किया तो उसके बाद जो पूस्तास हुई उसी पूस्तास के है वो ही अकेली मौझूद है जिससे की अब गुरूगराम पुलिस के अधिकारी बाचित कर रहे हैं क्राइम ब्रांच के लोग यहां पहुंचे हुए हैं बताया यह जा रहा है कि सभी जो लोग है वो यहीं मौझूद थे यह भी कहा गया है कि यहां पर वो छे लोग आये करीब जो की और उसके बाद वो लोग छे के छे लोग यहां से गए थे जिनोंने संसर बहुंद के अंदर ना सिर्फ अंदर गुशे बलकि बाहर भी दो लोगों ने एक तरह से स्मोक जो क्रैकर से उनका इस्तेमाल किया था तो यह अपने हाप में बड़ी चूका संसर बहु संसर बहुन में आज जिस तरह से दो युवक गुसेर उसके बाद उन्होंने जिस तरह से स्मोक क्रैकर्स का इस्तेमाल किया वो अपने हाप में संसर की शुरक्षा में एक बड़ी से नमारी थी आज से कई साल पहले 2001 में भी आज ही के दिन संसर बहुन पर हमला हुआ था और उस लिहाद से भी अगर देखा जाए तो आज उसकी बरसी थी और आज ही के दिन एक बार फिर से संसर बहुन की शुरक्षा में एक बड़ी चूक हुई और इस चूक की जो पटकता है वो गुरुगराम के इसी मकान में लिखी गई थी डिल्ले पुलिस के सुत्रों के अगर और बार वो सभी लोग इसी मकान के अंदर रुके थे और यहीं से वो दिल्ली प गए थे तो आरोप यही है कि वो सब लोग यहाँ पर रिविक्की जो एक युवक है उसके घर पर रुके थे कई सालों से वो गुरुगराम के इसी मकान में रहता था और जब इन लोगों को दिल्ली पुलिस ने गरफतार किया तो उसके बाद जो पूस्तास हुई उसी पूस्तास के बाद दिल्ली पुलिस ने इस घर के अंदर रहने वाले विक्की और उसकी पत्नी दोनों को ही रासत में दिल्ली पुलिस ने ले लिया है उनको यहां से ले करके जा चुकी है फिलाल यह जा रहा है कि सभी जो लोग हैं वो यहीं मौझूद थे यहां पर वो च्छै लोग आये थे करीब जो कि और उसके बाद वो लोग छै के छै लोग यहां से गए थे जिन्हों ने संसद बहुन के अंदर ना सिर्फ अंदर उसे बलकि भार भी दो लोगों ने एक तरह से स्मो अलिक है विक्की उसको और उसकी पत्नी को फिलाल दिल्ली प्लिस ने हिरासत में ले लिया है ध्रमपी शर्मा न्यूज 18 गुरुगराम